देखो भैया, एन सी ई आर टी हमारी माता है, हमें कुछ नहीं आता है। क्या बोला मैं? एन सी ई आर टी हमारी माता है, हमें कुछ नहीं आता, उसके बाहर नहीं जाने का, जो उसने लिख दिया वो मान लेने का, समझ रहा है? ठीक। तो ये काउंटर करंट मैकेनिज्म पढ़ाऊंगा, क्योंकि वहां पे जो चुम्मेश्वर चीज होगी ना, लूप ऑफ हेनले और वासा रेक्टा के बीच में, आप लोग भी कहोगे गुरु ऐसा भी होता है। अच्छा हाँ भाई, कैसे हो सब? सब बढ़िया सबके जीवन में? कोई दिक्कत, परेशानी, प्रॉब्लम अगर हो तो उसका इलाज खुद करो। तो आओ, अब ये क्या लेके आए, urine formation. सर ये वो क्लास इलेवेंथ वाला है? हाँ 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 वही वाला। अरे सर वो, अरे उसमें आता था, मैं भूल गया सर, वो excretory products and their elimination, वो एक्सक्रीशन वाला एक चैप्टर नहीं था, उसमें किडनी विडनी बनी थी। हाँ हाँ वही वाला है urine formation. तो इसमें क्या करना है सर? कुछ नहीं, इसको पढ़ना है और क्वेश्चन लगाना है। कहाँ के क्वेश्चन? अरे नीतू जी वाले। अच्छा तो सुनो, urine formation को अगर अपन थोड़ा सा स्टार्ट करें नज़ाकत भरे तरीके से, तो सुनना मेरी बात। जो urine formation है, हाँ सर है, ये जो है भाई साहब तीन प्रोसेस होती हैं इसमें। कैसी प्रोसेस हम समझे नहीं सर? अरे मतलब को जो है तीन स्टेजेस में होता है, ऐसे कह सकते हो, तीन प्रोसेस होती हैं। कौन कौन सी प्रोसेस होती हैं? सबसे पहला है सर ultrafiltration. बोले तो इसमें सर क्या होगा? कुछ नहीं होगा। ये हमारा होता है ना सर, वो ऐसे हम बना देते हैं, वो इसको क्या बोलते रहे, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट, ग्लोमेरुलर्स। हाँ हाँ वही। अरे यार अंग्रेजी थोड़ी कमज़ोर है हमारी, मालूम है ना तुम्हें। ये सर वो बोमेन्स कैप्सूल बन जाता था, पता नहीं कहाँ की मैम का कैप्सूल है ये <laughs> बोमेन कैप्सूल। और यहाँ पे सर वो आती थी हमारी, वो लेके कौन सी आती थी, ए, ए या फिर ई, ए वाली एफरेंट आर्ट्रियोल। और लेके कौन जाती थी, मतलब बाहर कौन लेके जाती थी इसको? एक दुबली पतली सी थी सर। अच्छा एफरेंट आर्ट्रियोल लेके कौन आती थी? ए, एफरेंट, हाँ। और लेके कौन जाती थी, कौन ले क्या लेके जा रहे हैं अब ये मत पूछने लगना। अरे भैया जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स हैं, समझ रहे हो, ई वाली एफरेंट, ठीक, एफरेंट आर्ट्रियोल। अब उसका मेन चीज़ नहीं है, उसका मेन चीज़ क्या है देखो, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, मतलब ये जो ब्लड आ रहा है, मतलब जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है जिसमें क्या है प्रेजेंट, अमोनिया है, अमोनिया नहीं होगा, थोड़ा बहुत यूरिया है, हाँ यूरिया, क्योंकि अमोनिया को कौन डिटॉक्सीफाई कर देता है, LIVER. नहीं पढ़ा तो LIVER वाला एक वो वीडियो बनाए हैं, उसमें ए बी सी डी पढ़ाई है मैंने, मतलब अरे वाकई बहुत मज़ेदार वीडियो है, देखना जाके। उसमें फंक्शंस हैं तो LIVER के, उसको मैंने ए बी सी डी के रूप में बना दिया है। अच्छा चलो आओ अब वापस आओ, अब सुनो, एफरेंट आर्टेरियोल क्या करता है, ब्लड को लेके जाएगा। हाँ सर लेके गया, तो जो ब्लड जाएगा उसके पास क्या होता है, एक प्रेशर होता है। अच्छा हाँ, तो ये उसको हम बोलते हैं ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। अच्छा अच्छा अच्छा, तो वहाँ पे हम लोग क्या देखेंगे, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। फिर हम लोग देखेंगे reabsorption. अच्छा अगर आपको एक मैं बात बताऊं, अभी अपन लोग वैसे आगे पढ़ेंगे तो वैसे बताऊंगा ही, अभी सुनो कि हमारा जो यूरिया बनता है जब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन के बाद, वो बनता है एक सौ अस्सी लीटर। तो तो सर अगर हम एक सौ अस्सी लीटर दिन के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, एक सौ अस्सी लीटर पर डे, एक सौ अस्सी लीटर अगर सर हम लोग ड्रेन करेंगे मतलब हर दिन, तो सर हम बाथरूम में ही बैठे रहेंगे।
हम बाहर ही नहीं आ पाएंगे, क्योंकि एक सौ अस्सी लीटर कितना होता है, हर मतलब सेकंड में हमें जाना पड़ेगा वॉशरूम। तो उसको क्या किया जाता है, रीअब्जॉर्ब किया जाता है। तो एनसीईआरटी लिखती है मोर देन निन्यानवे परसेंट। देखो भैया एनसीईआरटी हमारी माता है, हमें कुछ नहीं आता है। क्या बोला मैं, एनसीईआरटी हमारी माता है, हमें कुछ नहीं आता, उसके बाहर नहीं जाने का, जो उसने लिख दिया वो मान लेने का, समझ रहा है, ठीक। तो reabsorption, reabsorption क्या होगा, जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं, जितने भी ग्लूकोज है, सोडियम प्लस है, पानी है, उसका हम क्या करेंगे, reabsorption करेंगे, ठीक है सर। उसके बाद होता है Secretion. Secretion क्यों करना है सर, अभी तो हमने reabsorption कर लिया, अब Secretion क्यों करना है? अरे Secretion इसलिए करना है ताकि पीएच मेंटेन कर सकें। अच्छा सर, मतलब बेस बेस बन गया हमारा। अब जाइए थोड़ा इसको इसमें अंदर चलें, कहाँ अंदर चलें, मतलब इसको अब डिटेल में पढ़ें भाई, आओ जरा। और हाँ भैया, अब ये मैं एक चीज़ बोल देता हूँ कि भैया इसके थोड़े अगर चाहो कि कोई ज़बरदस्ती नहीं है, अगर चाहो तो नोट्स बना लेना। नोट्स मतलब वो सर वो शॉर्ट नोट्स, हाँ, और इसको एनसीईआरटी में चिपका लेना, मतलब चिपका लेना मतलब रख लेना, कहाँ पे रखोगे, वो urine formation वाले पे, तो दिमाग में चल जाएगा, समझ रहे हो, ठीक। अब सुनो, वैसे तो एनसीईआरटी की लाइन है, क्योंकि मैंने पहले ही बोला एनसीईआरटी हमारी माता है, हमें कुछ नहीं आता। तो अब सुनो, सबसे पहली प्रोसेस हमारी क्या थी, ultrafiltration, ठीक सर। इसमें क्या होगा, बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर होगा। कैसे सर, मतलब हाई प्रेशर क्यों होगा? अरे चाचाओं भूल जाते हो तुम लोग क्या कि ये जो एफरेंट आर्टेरियोल आ रही है ये कहाँ से आ रही होगी, हार्ट से, दिल से आ रही होगी। और दिल में जो मतलब जो ब्लड निकलेगा हमारा वेंट्रिकल से, उसमें प्रेशर क्या होता है, हाई होता है। हाँ सर होता तो है, तुम कह तो सही रहे हो। तो इसका जो प्रेशर होगा वो क्या होगा, हाई होगा। अरे समझाने का तरीका है ना, समझ लो। तो प्रेशर, ये जो फिल्ट्रेशन होगा हमारा ultrafiltration बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर में होगा, ultra filtration under very high pressure, ठीक। और ये जो है अनबायस्ड प्रोसेस होती है, अनबायस्ड प्रोसेस किसी पर डिपेंड नहीं करेगी बाबू, अच्छा चलती रहेगी, ठीक ठीक। और ये जो है ऐसी प्रोसेस है मतलब बेढंगी टाइप की, ये रिमूव कर देती है both useful and non useful substance, मतलब ये ग्लूकोज को भी रिमूव कर देगी, अच्छा सोडियम आयंस को भी डिलीट कर देगी <laughs> डिलीट अरे डिलीट ज़्यादा बेटर है ना <laughs> डिलीट नहीं रिमूव, ठीक। तो रिमूव कर देगी किसको, both useful and non useful substance. और कहाँ पे होती है, इसके लिए आप क्या करना, अपनी एनसीईआरटी खोलना, हाँ सर, उससे बोलना कि आप urine formation वाला पेज खोलो, उसके ऊपर एक डायग्राम दिया है, वहाँ पे वो डायग्राम दिया उसने बनाया ऐसा ऐसा डायग्राम, तो उसने लिखा है नीचे उस ए, फिगर फिगर लिखा ना, फिगर के नीचे उसने लिखा है मालफीजियन बॉडी या फिर क्या रीनल कॉर्पसेल। ये कहाँ पे होती है, हमारे रीनल कॉर्पसेल्स, या फिर उसको हम क्या बोल देते हैं, मालफीजियन बॉडी। अरे इतना याद रखो, परेशान ना हो, इतना याद रखना, बोमेन्स कैप्सूल प्लस ग्लोमेरुलस, ये बोमेन्स कैप्सूल और ग्लोमेरुलस, ये अपनी जो आर्टेरियोल लाइन आई, इनको हम क्या बोल देते हैं, ग्लोमेरुलस बोल देते हैं, ठीक है। कैसे होता है अब बता रहे हैं, रुकोगे जरा, स्ट्रक्चर बना लें फिर मिलते हैं तुमसे। तो भैया देखो ये हमने क्या बनाया, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट, ये सर दिल जैसा बना दिए सर, वैसे ही सर इतनी बार टूट चुका है, हम परेशान हैं जोड़ जोड़ के, इतने लोगों ने तोड़ा है। अरे इतने आओ तुम वापस, तुम लोग पता भटक जाते हो, इधर आओ। देखो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट मतलब क्या, वो सर वो बहुत ज़्यादा प्रेशर में होता था और अनबाइज प्रोसेस थी, मतलब कोई रोक नहीं सकता। लेकिन सर इसकी एक बात थी कि ये सब चीज़ों को क्या कर देता है, आ, मतलब जो है रिमूव कर देता है, जो यूज़फुल है उसको भी और जो यूज़फुल नहीं है उसको भी कर देता है। तो देखो हम बता तो रहे हैं, सुनो जरा, ये हमारी क्या थी एफरेंट आर्टेरियोल, how sir, ये ग्लोमेरुलस पे आई आई सर, और वहाँ इसने क्या जनरेट किया, मतलब हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। अच्छा, जिसको हम क्या बोलते हैं, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन प्रेशर या फिर ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर, ठीक।
तो एक बात बताओ सर, ऐसे ही थोड़ी ना घुस जाएगा बोमेन्स कैप्सूल में, उसके अंदर भी तो सेल्स होती हैं, मतलब तुम्हें मालूम है। तो देखो ये जो हम दिल जैसा बनाया ना बोमेन्स कैप्सूल, हाँ हाँ सर बोमेन्स कैप्सूल समझ गए ना, इसके अंदर क्या होती हैं, सेल्स होती हैं जो क्या करती हैं, कुछ स्पेसिफिक रीजन से ही जो हमारा फिल्ट्रेट आ रहा है ना उसको पास होने देती है। समझ आया नहीं समझा? ठीक, देखो ये जो है हम बनाए हैं स्क्वेमस एपिथेलियम। अरे सर ये तो वो टिश्यू वाला है स्क्वेमस एपिथेलियम ससुरा, जो डिफ्यूजन वगैरह में हेल्प करता था। हाँ ये क्या है, स्क्वेमस एपिथेलियम, जो हमारी जो वो आउटर वो होती ना, क्या बोलते हैं, लेयर, वॉल कह लो, बोमेन्स कैप्सूल, मतलब जैसी तुम अंदर बोमेन्स कैप्सूल काटोगे, कट सेक्शन लिया, तो सबसे पहले जो सेल मिलेगी वो कौन सी है, टिश्यू मिलेगा, टिश्यू की लेयर, वो स्क्वेमस एपिथेलियम, ठीक। और ये जो अपन जो क्यूब जैसे स्ट्रक्चर रखे हैं, अरे यार डब्बे जैसे रखे हैं जो, इनको हम बोलते हैं क्या, पोडोसाइट। यहाँ से एक बार उसने NEET में क्वेश्चन पूछ लिया था, तो थोड़ा सा याद रखना बस, पोडोसाइट, ठीक। पोडोसाइट अंदर की तरफ सेल्स होती हैं। ये जो है सर क्या करती है ना, ये जो इनके बीच की जो स्पेस है, हाँ समझा मेरी बात को, इनकी जो बीच की स्पेस है इनको हम बोलते हैं स्लिट पोर्स। क्या का का क्या बोला सर, स्लिट पोर, <laughs> ऐसा नाम भी होता है क्या? और क्या, इसके बीच को हम जो स्पेस है उसको बोलते हैं स्लिट पोर्स। अरे पोर्स मतलब क्या होता है, छेद, स्लिट पोर्स, दो दो पोडोसाइट के बीच की स्पेस जो है उसको हम क्या बोलते हैं, स्लिट पोर्स। अच्छा स्लिट पोर्स। अब इनसे क्या होगा, जो ये हमारा फिल्ट्रेट आ रहा है ना, जिसमें क्या है, यूरिया प्रेजेंट है, मतलब गंदगी है। अरे गंदगी कैसे कह लोगे, बहुत सारी चीज़ें, ग्लूकोज भी तो है, क्योंकि हमने बताया है कि यूजफुल और जो यूजफुल नहीं है वो भी क्या हो जाता है, जो है एब्जॉर्ब हो जाता है, मतलब समझ लो रिमूव हो जाता है। कहाँ से, ग्लोमेरुलस से। तो यहाँ से कौन कौन चीज़ें आ रही होंगी, अगर थोड़ा सा अपन दिमाग लगाएं, क्योंकि हमारे अंदर दिमाग तो है ही बहुत, तो सर पानी तो आ ही रहा होगा सबसे ज़्यादा मात्रा में, ग्लूकोज भी आ रहा होगा, ये जी एल यू क्या है, ग्लूकोज है, नहीं तो कमेंट में बोलना कि ग्लू क्या है, ये ग्लूकोज आ रहा होगा। और क्या आ रहा होगा, सॉल्ट आ रहे होंगे, बहुत सारे क्या होंगे, सॉल्ट्स होंगे, कुछ हॉर्मोन्स भी होंगे, सही बात है सर, हॉर्मोन्स भी होंगे, अच्छा, और विटामिन्स भी होंगे, हाँ विटामिन्स होंगे, मिनरल्स होंगे, और क्या होगा, मेन चीज़ यूरिया, जो जिसको हमें क्या करना है, एक्सक्रीट करना है, यूरिया होगा, यूरिक एसिड भी होगा, अच्छा, और होगा हमारा क्या, हिप्यूरिक एसिड। अच्छा, तो मैंने क्या बोला, क्या बोला सर कि हाँ सर जितनी भी चीज़ें हैं वो यूज़फुल हो या फिर नॉन यूज़फुल हो, वो सब क्या हो जाएंगी, फिल्ट्रेट से यहाँ पे रिमूव हो जाएंगी। कहाँ पे, मतलब जो है इसमें बोमेन्स कैप्सूल में। लेकिन जो एन सी ई आर टी ने लिखा है और जो क्वेश्चन भी है NEET का, कि जितनी भी चीज़ें हैं हमारी ब्लड में वो सब क्या हो जाती हैं, रिमूव हो जाती हैं, एक्सेप्ट कौन से, एक्सेप्ट बताओ, थोड़ा सा तो पढ़ा करो यार, एक्सेप्ट क्या, प्रोटीन्स। NEET की एन सी ई आर टी की लाइन है गुरु, उसने क्या, देखो हम लिख देते हैं फिर तुमसे मिलते हैं। तो देखो जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट है, जो हमारा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट है ना, उसमें अपने क्या मिलेगा, blood minus formed elements minus protein. अरे सर जी मैथ कहाँ पढ़ाने लगे, अरे तुम सुनो तो सही, फॉर्म्ड एलिमेंट्स क्या होते हैं, अगर थोड़ा दिमाग पे जोर डालो, वो सर्कुलेशन वाला चैप्टर था ना, फॉर्म्ड एलिमेंट्स मतलब आर बी सी, डब्ल्यू बी सी, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, फॉर्म्ड एलिमेंट्स होती हैं, एन सी ई आर टी में लिखा हुआ है, देखना जाके। तो मतलब जो है आर बी सी वगैरह नहीं ना मिलेगी, आर बी सी डब्ल्यू बी सी, और हमें क्या नहीं मिलते, प्रोटीन।
अच्छा, मतलब अगर मैं ब्लड में से, गुरु सुनना मेरी बात, फॉर्म्ड एलिमेंट्स को हटा दूं, मतलब आर बी सी हटा दूं, डब्ल्यू बी सी हटा दूं, प्लेटलेट्स हटा दूं, तो जो है ब्लड तो सर प्लाज्मा बचेगा। हाँ पकड़ लिया तुमने, थोड़ा सा तो पकड़े हुए चलो। तो क्या पकड़ा तुमने कि भाई सर प्लाज्मा बचेगा, और प्लाज्मा में भी प्लाज्मा के प्रोटीन हमें नहीं मिलते। किसमें? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में। मैंने क्या बोला, नहीं समझा? अरे एक बार में समझेगा ही नहीं, चमकेगा नहीं ना। देखो प्लाज्मा माइनस प्लाज्मा प्रोटीन ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? हमारे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में। अच्छा, कौन नहीं आ पाता? प्रोटीन नहीं आ पाता। क्यों? क्योंकि सर ऐसा जो है हमारी मैडम बताए नहीं, क्या बताए नहीं कि जो प्रोटीन है उसका साइज बहुत बड़ा होता है, जिस वजह से यहाँ पे जो स्लिट पोर्स हैं उसको आने नहीं देती। ऐसे भी याद रख लो तुम, तो बस इतना याद रखना कि प्रोटीन यहाँ से पास नहीं कर पाता। ठीक है, मैंने क्या बोला? प्रोटीन नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? सर थोड़ा पासेज वगैरह में दिक्कत आएगा, प्रोटीन का साइज आज थोड़ा मोटा होगा इसलिए नहीं आ पाता होगा, स्लिट पोर्स है। ठीक, तो अपने को क्या क्या मिल जाएगा बोमेन्स कैप्सूल में? ये सब चीज़ें मिल जाएंगी एक्सेप्ट प्रोटीन। ठीक, तो blood minus formed elements, formed elements क्या होते हैं? आर बी सी हो गया भाई साहब, डब्ल्यू बी सी हो गया, ये सब जो है फॉर्म्ड एलिमेंट्स हैं, और उसमें भी हमें प्रोटीन भी नहीं मिलेगा। तो ब्लड माइनस फॉर्म्ड एलिमेंट्स क्या होता था? प्लाज्मा, और प्लाज्मा में से अगर प्लाज्मा में जो है प्लाज्मा प्रोटीन्स भी हमें नहीं मिलेंगे। ठीक, किसमें? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में। ठीक है, अब सुनो, तो जो हमारा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बनता है ना, जो हमने शुरू में बताया था, क्या बताया था कि जो हमारा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बना है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बना है, वो बनता है गुरु एक सौ अस्सी लीटर पर डे। अगर ऐसा हुआ, <laughs> मतलब अगर ऐसा होता होगा एक सौ अस्सी लीटर पर डे, ये बहुत ज़्यादा होता है बे। मतलब एक थम्सअप की बोतल वो बड़ी वाली नहीं आती जिसका सलमान भाई हेड ऐड करते हैं, तो वो उतनी बड़ी, तो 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 सर हम वहीं बैठे रहे सर बाथरूम में, फिर निकलने की आवश्यकता ही कहाँ। एक सौ अस्सी लीटर पर डे, इतना तो सर हमारा ब्लैडर भी नहीं झेल पाएगा। पाँच सौ एम एल के बाद ही बेचारे की <laughs> सुस्ती छा जाती है। तो एक सौ अस्सी लीटर पर डे इसको क्या करता है? रीएब्जॉर्ब करता है। कितना? निन्यानवे परसेंट से भी ज़्यादा रीएब्जॉर्ब होता है। कैसे होता है आगे देखिए, अभी पिक्चर बाकी है। तो देखो reabsorption पढ़ाने से पहले थोड़ा सा ये सुन लो, क्योंकि देखो मैं वीडियो बना दूंगा ना, मजा बहुत आएगा और पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन लगा लेना, कोई अगर क्वेश्चन ना आए तो बता देना कोई सी भी किताब का, लेकिन NEET वाले हैं ना, नहीं पता चले तुम फर्स्ट ईयर के लगाने लगे एम बी बी एस के, फिर तो मेरे भी फाल्ट उड़ जाएंगे ना। तो सुन, अब सुन, factor responsible for ultrafiltration, मतलब ये जो है ultrafiltration कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। हाँ, कैसे फैक्टर सर? देखो सबसे पहला होता है हमारा ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। बोले तो अरे सर जो है ये देखो ग्लोमेरुलर थी, अब इसके ऊपर ये जो ब्लड लेके आ रही होगी उसके पास क्या होगा? प्रेशर होगा। इसको हम बोल देते हैं क्या? ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। समझे नहीं समझे? ठीक, तो ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ये कितना होता है? सिक्सटी से seventy M M of H G. अरे सर ये तो वो है एम एम ऑफ मर्करी वाला जिसमें हम लोग ब्लड प्रेशर वो कैलकुलेट करते हैं। अरे वो सर जाते हैं ना जब डॉक्टर के पास, अब तो सर फिर भी वो वो टेक्निक आ गई है जल्दी वाली। पहले तो वो ऐसे हवा भरता था, उसको हम डिवाइस को क्या बोलते थे, स्फिग्मोमैनोमीटर। अरे यार ऐसे मत करो यार, तुम लोग क्या कैसी बातें कर रहे हैं। ब्लड प्रेशर को नापने के लिए कौन सी मशीन होती थी, स्फिग्मोमैनोमीटर। हाँ सर होती थी, उसमें ऐसे वो हवा भरता था, फिर देखता था कि कहाँ पे बीट वगैरह सुनाई दी। वो सब पीजी लेवल की चीज़ें, अपने को क्या रखना है, स्फिग्मोमैनोमीटर, ठीक, डिवाइस का नाम। सुनो, फिर अपने पास क्या होता है, ब्लड कोलाइडल ऑस्मोटिक प्रेशर। मतलब sir blood colloidal osmotic pressure क्या हुआ, अब ये तुम्हें आना चाहिए, मैंने बताया था कि जो प्रोटीन्स थे, प्लाज्मा प्रोटीन्स, वो एब्जॉर्ब नहीं होते थे। हाँ सर, तो ये क्या कर रहे होंगे, एक तरीके का नेगेटिव प्रेशर लगा रहे होंगे। कैसे सर, हम नहीं समझे। अरे भाई साहब देखो, समझाना पड़ता है तुम लोगों को। ये हमने क्या बना दिया, हमारा बोमेन्स कैप्सूल, ठीक। यहाँ पे हमारी कौन है, वो आर्टियोल वगैरह है जो ब्लड लेके आ रही है, ठीक। यहाँ पे क्या हमारा, देखो सबसे पहले हमारा कौन सा प्रेशर लगा रहा होगा, ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। बोलो हाँ कि ना? हाँ, ये बहुत ज़्यादा होगा, मैंने बताया था वहाँ पे भी, वेरी वेरी हाई प्रेशर। हाँ, फिर यहाँ पे क्या होंगे, कुछ प्लाज्मा के जो प्रोटीन्स होंगे वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाएंगे, मतलब फिल्ट्रेट फिल्टर फिल्ट्रेशन उनका नहीं हो पाएगा। हाँ सर नहीं हो पाएगा। तो ये क्या करेंगे, ये जो ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर से जो हमारी वो आ रहा है, कौन आ रहा है, फिल्ट्रेट आ रहा है, उसको रोकेंगे। हाँ सर, तो मतलब ये क्या करेंगे, एक नेगेटिव प्रेशर अप्लाई करेंगे ऊपर की तरफ। समझ रहा है कि नहीं? हाँ, मतलब पहले तो क्या रहता है, नीचे आ रहा था, कौन आ रहा था, फिल्ट्रेट। लेकिन क्या हुआ कि प्रोटीन एब्जॉर्ब नहीं होते, मतलब प्रोटीन जो है फिल्टर नहीं होंगे। हाँ, प्लाज्मा प्रोटीन फिल्टर नहीं होंगे, जिस वजह से एक नेगेटिव प्रेशर लगेगा। अच्छा ठीक है सर, ये भी मान लिया। फिर एक होता है हमारा कैप्सुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। कैप्सुलर मतलब जो ये बोमेन्स कैप्सूल है, हाँ हाँ, ये भी एक नेगेटिव प्रेशर लगाने लगता है। अच्छा समझ रहे हो? नहीं समझ रहे? देखो जो ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर है, हाँ सर है, तो हम क्या करें, अरे कुछ नहीं करना तुम्हें, ये ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर है, ये मैक्सिमम प्रेशर लगा रहा होगा, वेरी वेरी हाई प्रेशर, तो हमने इसको बोल दिया नीचे की डायरेक्शन लगा रहा होगा तो पॉजिटिव। अच्छा ठीक है सर, मान लिया। फिर जो हमारे प्लाज्मा प्रोटीन्स होंगे, हाँ सर, वो लगा रहे होंगे कौन सा, ब्लड कोलोइडल ऑस्मोटिक प्रेशर, जो कि कैसा होगा, ऊपर के डायरेक्शन में। अच्छा, तो हम इसको बोल दिए क्या, नेगेटिव, मतलब ये क्या कर रहा होगा, जो हमारा टोटल फिल्ट्रेशन प्रेशर है उसको कम कर रहा होगा। अब समझा? हाँ सर, थोड़ा थोड़ा। फिर जो हमारे कैप्सूल है, ब्लोमेन्स कैप्सूल, ये भी क्या कर रहा होगा, एक नेगेटिव प्रेशर लगा रहा होगा ऊपर की डायरेक्शन में। अच्छा, ऊपर की डायरेक्शन में, इसलिए हमने इसको भी क्या कह दिया, नेगेटिव। इसको हम बोलते हैं क्या, कैप्सूलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। ठीक है सर, मान लिया। अब सुनो, तो जो मेरे पास नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर आता है, क्योंकि हमें किसकी बात करनी है भैया, नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर की। अच्छा, तो इसको कुछ नहीं, अब थोड़ी वो मैथ मैथ लगानी पड़ेगी। अच्छा <laughs> मैथ, तो ये मैंने माना सिक्सटी, ठीक है, तो सिक्सटी में मैंने किया माइनस थर्टी कर दो, माइनस ट्वेंटी कर दो, माइनस माइनस हो जाता है प्लस, तीस और बीस पचास, पचास में साठ गए, कितना बचा, दस से बीस <laughs> एम एम ऑफ एच जी। अब जो लोग नहीं समझे उनको बस इतना याद रखना है, क्या याद रखना है कि ये सिक्सटी से सेवेंटी था, हाँ, अरे ऐसा है देख, मैंने कुछ नहीं किया, ये सिक्सटी था, हाँ इसका थर्टी प्लस समझ गया ना, ये नेगेटिव में था, ये पॉजिटिव में था, इन दोनों को जोड़ के इससे माइनस कर दिया। किन दोनों को जोड़ के? ये ब्लड कोलोइडल ऑस्मोटिक प्रेशर को और कैप्सुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर को, कि कैसे थे? नेगेटिव थे, ऊपर की डायरेक्शन में, मतलब फिल्ट्रेट को रोक रहे थे आने से, फिल्टर होने से। ठीक, ये कितना होता है? दस से बीस एम एम ऑफ एच जी। ये क्या है हमारा नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर। इसको दिमाग में रखना, neet ने पूछा नहीं है लेकिन पूछ सकता है, तो दिमाग में रखना क्योंकि एन सी ई आर टी में लिखी हुई है लाइन है। ठीक, नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर। अब सुनो, सुनाइए सर। तो मैंने एन सी ई आर टी आप लोग जब पढ़ोगे डिसऑर्डर में, उसने बोला कि यदि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, अच्छा, या फिर आप और क्या कहो कि जो हमारा ब्लड प्रेशर है, हाँ यहाँ से थोड़ा ज़्यादा रिलेट होगा। ब्लड प्रेशर बोले तो सर वो, हाँ सर वो हम समझ गए, ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर अगर ब्लड प्रेशर बढ़ा, हाँ सर बढ़ा दिया, तो हमारा ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर भी बढ़ेगा। कहते तो तुम सही रहे हो सर, ये जो ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर है वो और ज़्यादा होगा। अब ऐसी कंडीशन में, ऐसी कंडीशन में कभी कभी क्या होता है ना, हाँ कभी कभी क्या होता है, जो हमारी ग्लोमेरुलस है उसमें स्वेलिंग आ जाती है, अच्छा ज़्यादा प्रेशर के कारण। इसको हम क्या कहते हैं, ये जो डिसीज़ है या डिसऑर्डर है, इसको हम लोग कहते हैं ग्लोमेरुलर ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस। अच्छा, अभी ज़्यादा कुछ दिमाग में नहीं, सिर्फ दिमाग में इसको रखना है क्योंकि डिसऑर्डर में लिखा हुआ है थोड़ा बहुत। और अगर डिटेल में जाना है तो कहाँ पे जाओ भैया, neet पीजी, पहले neet निकालिए, पीजी आइए और फिर पकवान खाइए। <laughs> ठीक है, तो ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस। तो अमाउंट ऑफ फिल्ट्रेट जो फॉर्म होता है किडनी में पर मिनट, neet की लाइन है और पूछी भी गई है, तो क्या थी neet की लाइन कि जो अमाउंट ऑफ फिल्ट्रेट, फिल्ट्रेट अरे वही वेस्ट वगैरह चीज़ें, amount of filtrate formed, formed ठीक है, amount of filtrate formed per minute, per minute is called क्या? अच्छा, amount of filtrate form per minute is called क्या? Glomerular filtration rate, glomerular filtration rate. और कितनी होती है? पहले बताई थी एक सौ अस्सी लीटर पर डे। अब इसमें से हमको क्या करना है, एब्जॉर्ब करना है, समझ रिया है, बहुत मजा आएगी अभी देखते जाओ, एब्जॉर्ब करना है। अब सुनो, थोड़ा सा वीडियो देखो लंबा हो जाएगा, मैं उसके लिए माफ़ी मांगता हूँ, लेकिन पूरा वीडियो मुझे पूरा कंप्लीट करना था ना, तो थोड़ा सा सह लेंगे, समझ रहे हो। हाँ, तो अब सुनो, एक चीज़ और थी, तो देखो भैया ये क्या है, फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन। ये पता एन सी ई आर टी ने जरा सी एक लाइन में लिख दिया है इसमें, ये आ, कौन सा अपन ने ultrafiltration पढ़ा ना, लेकिन यहाँ से क्या पता थी क्वेश्चन पूछ ले कि कितनी मेम्ब्रेन्स होती हैं, कितनी लेयर्स होती हैं, तीन होती हैं। कितनी लेयर्स होती हैं, एन सी ई आर टी ने लिखा है तीन लेयर्स के बीच में क्या होता है गुरु, फिल्ट्रेशन होता है ultrafiltration के समय। कौन कौन सी लेयर है, देखो हमने ये क्या बनाया है, वो सर बोमेन्स कैप्सूल है, हाँ सर है, और ये जो है सर वो ग्लोमेरुलस है। और एक बात याद रखना, जब भी अपन लोग एपिथेलियम पढ़ेंगे, अच्छा कोई सा भी टिश्यू हो एपिथेलियम, उसके बीच में क्या आती है, बेसमेंट मेम्ब्रेन। तो कौन कौन सी तीन लेयर हो गई, एक तो हमारी हो गई membrane of glomerulus, how sir ये जो एफरेंट आर्टेरियोल वगैरह थी ना उनकी मेम्ब्रेन हो गई ग्लोमेरुलस की। दूसरी हमारी क्या हुई, बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है, एपिथेलियम के जो बीच में होती है। और तीसरी हमारी क्या है, बोमेन्स कैप्सूल की मेम्ब्रेन।
अरे भैया बताए थे यहाँ पे कौन सी होती थी, सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम, हाँ सर होती थी। और बीच में कौन सी होती थी, पोडोसाइट्स, जिनके बीच में क्या होती थी, स्लिट पोर्स। अरे यार अभी पढ़ा है भैया, ऐसे मत करो। हाँ अब आओ गुरु reabsorption पे। मैं सोच रहा हूँ अभी तक मैंने जितना भी पढ़ाया है आपको समझ में आया होगा। हाँ सर, मतलब थोड़ा बहुत तो समझ ही गए होगे ना, और इसके नोट्स बनाते चल रहे होगे क्योंकि नोट्स जरूरी हैं यार गुरु, सच्ची बात बताऊँ तो। तो अब आओ reabsorption पे। तो देखो भैया अब जो है मेन चीज़ है वो reabsorption है। बहुत सिंपल सी चीज़ है वो। शुरू में क्या तुम लोगों को एक पेज मिलाने में थोड़ी देर लग जाती है, समझ रहे हो। अब सुन, reabsorption मतलब क्या, ये जो है सर एक सौ अस्सी लीटर पर डे बनी थी। हाँ ऐसा होता तो सर हम बाथरूम में बैठे रहते हैं। तो बॉडी ने क्या बोला कि तुम चिंता ना करो, अच्छा हम क्या कराएंगे, reabsorption कराएंगे। किसका, न्यूट्रिएंट्स का हो गया, पानी का हो गया, कैसे करोगे, अब वही तो मेन चीज़ थी। तो देखो reabsorption ऑफ यूजफुल सब्सटेंस, किसका, यूजफुल। अच्छा यूजफुल मतलब जो जरूरी है, समझ रहे हो, ऐसे ही उन्हीं उन्हीं को रखो अपने जीवन में जो जरूरी है, समझ रहे हैं। हाँ तो सुनो, reabsorption of useful substance back into the blood, blood में वापस कैसे होगा सर, बात आती है कैसे होगा। हमने बोला था कि आपने नेफ्रॉन देखा है, हाँ सर देखा तो है सर, बहुत अच्छा होता है, पी सी टी वगैरह, लूप ऑफ हेनले, D C T वगैरह होती है सर उसमें, लेकिन क्या नहीं होता, क्योंकि एन सी ई आर टी ने भी लिखा है कि collecting tubule is not a part of nephron. मैं अगर बताना भूल गया हूँ तो याद रखना कि जो कलेक्टिंग ट्यूब्यूल है ये जो है not a part, अच्छा not a part of nephron, N C E R T की लाइन, ठीक, वो सब ठीक है। अब आओ सुनो, सुनाइए सर। तो जो है डिफरेंट पार्ट ऑफ नेफ्रॉन में क्या होता है, reabsorption होता है। कैसे कराओगे सर, हमने पूछ लिया कि सर कैसे कराओगे आप। देखो पी सी टी है, पी सी टी, हाँ अच्छा पी सी टी जो है इसके पास होती है बहुत बढ़िया चीज़, क्या होती है वो सर, टिश्यू होता है सर। कौन सा टिश्यू होता है? अरे सर हम बताए तो थे, मैडम हमें बताई थी, हम भूल गए, लेकिन अरे ऐसे नहीं करते। देखो ब्रश बॉर्डर, अच्छा brush border cuboidal, brush border cuboidal epithelium, अच्छा ब्रश बॉर्डर क्यूबॉइडल एपिथेलियम, क्या बोले हम, ब्रश बॉर्डर क्यूबॉइडल मतलब, अरे कुछ नहीं, बार बार नाम लेने से थोड़ी ना बदलेगा। ब्रश बॉर्डर मतलब क्या होंगी, इनकी सेल्स जो हैं क्यूब जैसी होंगी सबसे पहली बात, हाउ, और इनके ऊपर क्या होंगे ऐसे ब्रश बॉर्डर, ऐसे समझ रहे हो, ब्रश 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 लगा होगा क्योंकि क्या हो ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो रीएब्जॉर्ब हो सके चीज़ें, ठीक है। और मैक्सिमम reabsorption कहाँ पे होता है, neet का जाने माना क्वेश्चन, तुम लोग प्रीवियस ईयर लगाते होगे तो देखते होगे कि in which part of the nephron maximum reabsorption takes place, तो कौन है, पी सी टी है मैक्सिमम reabsorption, ठीक है। तो सर एक बात तो बताइए, आप लिखे जा रहे हैं reabsorption reabsorption, किसका reabsorption कराएंगे? तो हाँ सही पकड़ी, पहली चीज़ तुमने सही पकड़ी। तो सुनो मैक्सिमम reabsorption जो होगा अपना वो किसका होगा गुरु, वो क्या बोलते हैं उसको, वो सोडियम प्लस, अच्छा सोडियम प्लस, सोडियम प्लस हो गया, ग्लूकोज हो गया, पानी सबसे ज़्यादा ज़रूरी, जीवन ही क्योंकि पानी है ना, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी पानी का भी क्या होता है, reabsorption होता है। सोडियम प्लस का हुआ, ग्लूकोज का और पानी का, ठीक है, ठीक है सर मान लिया। अब होता है लूप ऑफ हेनले।
तो सर लूप ऑफ हेनले के दो पार्ट होते हैं। हाँ तो होते हैं ना, तो लिखते हैं फिर तुमसे मिलते हैं। तो देखो इसके बाद हम लोग क्या कर रहे हैं, लूप ऑफ हेनले। अभी इतना सब कुछ लिखा उसको मत देखो, जो मैं बता रहा हूँ वो देखना। Loop of Henle, loop of Henle sir दो पार्ट होते थे। एक वो सर ऐसे जब पी सी टी, दिमाग में नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर बनना चाहिए, ये अपना वो Bowman's capsule, how sir Bowman's capsule, फिर ग्लोमेरुलस, फिर अपन नीचे आए तो वो पी सी टी आ गया, मतलब ऐसे ही इस डायरेक्शन पी सी टी आ जाएगा। फिर अपन सर ये नीचे आएंगे तो लूप ऑफ हेनले आएगा, दिमाग में स्ट्रक्चर बनाओ। हाँ नीचे वाले जो नीचे आता है उसको हम क्या बोलते हैं, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले। हाँ सर, और जो ऊपर जाएगा मतलब ऐसे यू शेप का बनेगा ना, अरे बोलना यार लूप ऑफ हेनले, ऊपर जाएगा तो असेंडिंग लूप ऑफ हेनले, फिर डी सी टी, फिर कलेक्टिंग ट्यूब्यूल। हाँ सर बन गया हमारे दिमाग में स्ट्रक्चर, बधाई हो। अब आपकी ब्रेन पावर्स बढ़ानी है भैया। हाँ तो सुन, लूप ऑफ हेनले की अगर बात करें तो डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले जो होता है परमिएबल होता है पानी के। अरे सर पानी एच टू ओ, हाँ मतलब इसमें क्या होगा, जो वो है फिल्ट्रेशन reabsorption किसका होगा, पानी का होगा। लूप ऑफ हेनले के कौन से, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले में। और असेंडिंग लूप ऑफ हेनले जो है किससे परमिएबल होता है, इलेक्ट्रोलाइट के। ये चीज़ पता आपको कब समझ में आएगी, जब मैं काउंटर करंट मैकेनिज्म पढ़ाऊंगा, क्योंकि वहां पे जो चुम्मेश्वर चीज़ होगी ना लूप ऑफ हेनले और वासा रेक्टा के बीच में, आप लोग भी कहोगे गुरु ऐसा भी होता है। अच्छा फिर फिर सुनो, फिर अपने पास क्या है, डी सी टी और कलेक्टिंग ट्यूब्यूल। हाँ सर है तो, तो सुनो, इनमें जो है फैकल्टेटिव reabsorption होता है। फैकल्टेटिव reabsorption मतलब हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, डिपेंड करता है हमारी बॉडी की नीड पे। अच्छा मतलब समझ रहे हो, फैकल्टेटिव मतलब कि मैंने क्या लिखा है, ये डिपेंड करता है किस पे, ऑन बॉडी की नीड। मतलब जैसे मान लो कि पानी की आवश्यकता है तो पानी का reabsorption हो सकता है डी सी टी से, आप कलेक्टिंग ट्यूब्यूल से। अच्छा वैसे कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन पी सी टी से और लूप ऑफ हेनले से reabsorption होना जरूरी है, मतलब करना ही है reabsorption पूरे मिनरल्स का, न्यूट्रिएंट्स का, और ग्लूकोज, ग्लूकोज तो सबसे ज़्यादा जरूरी है गुरु। हाँ मैक्सिमम reabsorption किसका, ग्लूकोज, सोडियम प्लस पानी, ठीक। तो हमने क्या बोल दिया, ऑब्लिगेटिव reabsorption, ठीक। जैसे वायरस है, हाँ कैसा रहता है, ऑब्लिगेटिव पैरासाइट है ना, है कि नहीं। हाँ तो ये सब है चीज़ें, समझ रहे हो। ये क्या अपना reabsorption. अब थोड़ा आगे भी तो चलें, हाँ चलो। तो देखो भैया जो reabsorption है वो दो तरीकों से होता है, जो हमने पढ़ा है आज तक, active और पैसिव। active में क्या वो ए टी पी लग जाती थी सर, ससुरी हमारी एनर्जी खराब हो जाती थी। हाँ और पैसिव में मतलब अरे वो तो हो दो तुम reabsorption, समझ रहे हो, ठीक। तो सुन, active reabsorption किस किस का होगा, जितने भी ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स होते हैं, कौन कौन भैया, ग्लूकोज हो गया, अमाइनो एसिड हो गया, पानी हो गए। अच्छा पानी पानी नहीं, पानी के सॉल्यूबल विटामिन्स, क्योंकि मैंने यहाँ पे क्या करा, ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स लिखे ना, तो वाटर सॉल्यूबल विटामिन्स, मैंने पानी नहीं लिखा, नहीं कोई लिखे कि सर पानी का तो पैसिव होता है reabsorption, मैंने क्या लिखा, वाटर सॉल्यूबल विटामिन्स, ठीक। तो हमारे क्या क्या याद रखना है, active reabsorption किसका हुआ, ग्लूकोज का हुआ, अमाइनो एसिड का हुआ, और पानी के सॉल्यूबल विटामिन्स का हुआ, ठीक। और सर होता है सोडियम प्लस आयन का गुरु, सोडियम प्लस आयन्स होते थे ना, उनका क्या होता है गुरु, active reabsorption होता है। और हमारे किसका, फैट सॉल्यूबल विटामिन्स का, फैट सॉल्यूबल विटामिन का भी क्या होता है, active reabsorption होता है। ये जो है सिलेक्टिवली रीएब्जॉर्ब होते हैं according to the need of the body. समझ गया? तो active reabsorption किसका होता है? अपने को दिमाग में क्या रखना है, खोपड़ी में क्या डालने का है, ग्लूकोज, अमाइनो एसिड और वाटर सोल्यूबल विटामिन और फैट सोल्यूबल विटामिन और सोडियम प्लस आयन, पांच चीजें। किस इनका क्या होता है? active reabsorption होता है। कहाँ से होता है सर? जैसे पूछ लिया उसने तो भाई साहब पी सी टी और लूप ऑफ हेनले में बताए थे क्या होता है, पी सी टी में क्या होता है, मैक्सिमम reabsorption, reabsorption तो वहीं पे होगा ना। हाँ, अब कुछ केसेस में डी सी टी पे भी होगा, हम समझ रहे हैं आपकी भावनाओं को, ठीक। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे पैसिव reabsorption. पैसिव reabsorption मतलब कोई एनर्जी खर्च नहीं है, ये अपनी जो है हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में जा रही है। कौन? <laughs> जो भी मतलब पानी वगैरह जो है जिसको भी हम बुलाएंगे, ठीक। तो पैसिव reabsorption जो है सिक्सटी फाइव परसेंट से भी ज़्यादा जो है पानी का reabsorption होता है कहाँ से? पी सी टी से, बाय ओस्मोसिस, ठीक। ओस्मोसिस क्या होता है सर? वो सर हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाना इन प्रेजेंस ऑफ वो एक सर वो बीच में लगा देते थे सर, वो सर वो एन सी ई आर टी या फिर अपन लोग पढ़ते हैं ना केमिस्ट्री की एन सी ई आर टी, तो उसमें एस पी एम लिखा है, अरे सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, सीधे बोलो ना। हाँ, और जब अपन लोग अभी अगला वीडियो बनाएंगे ना काउंटर करंट मैकेनिज्म पे, वो नेक्स्ट वाली वीडियो में मैं बताऊंगा, तब क्या होता है क्लोराइड आयन भी जो है वो पैसिवली शिफ्ट होती है। अच्छा, विथ मतलब वो फॉलो करती है किसको? सोडियम प्लस आयन को। अभी ज़्यादा दिमाग पे जोर ना डालो, वैसे ही इतना सा तो है हम लोगों का, मतलब मेरा तो इतना सा ही है तो और प्रेशर हो जाएगा। तो अभी बस इतना याद रखना कि पैसिव reabsorption कहाँ कहाँ पे होता है, किस किसका होता है, ठीक। ये reabsorption हो गया। अब बात आती है गुरु थोड़ी सी मज़ेदार। देखो तो भाई साहब अभी आखिरी चीज़ है, परेशान मत हो, Tubular secretion. हमने ultrafiltration पढ़ लिया, reabsorption पढ़ लिया, अब एक ससुरा बच रहा है उसको भी निपटा देते हैं हंसी खेलते हंसते खेलते, है ना, कुशल मंगल रूप से। तो सुनो, ये जो है active प्रोसेस होती है। सबसे पहले दिमाग में क्या चीज़ डालनी है, जो Tubular secretion प्रोसेस है इसमें हम क्या करेंगे, सेक्रीट करेंगे। Secretion बोले तो सेक्रीट करना, किसको सेक्रीट करेंगे? ये सर बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे H plus हुआ, K plus हुआ, अमोनिया हुआ, इनको हम सेक्रीट करेंगे कहाँ पे? फिल्ट्रेट में। कहाँ से करोगे सर? ब्लड से। अच्छा, क्यों करना है? अरे करना इसलिए है ताकि पी एच क्या हो, हमारी बॉडी का पी एच जो है, अरे पी एच जो है वो क्या हो, मेंटेन रहे। अच्छा, मतलब जो आयनिक कंसंट्रेशन है वो हमारी ब्लड की मेंटेन रहे, फिल्ट्रेट की। अच्छा, तो ये जो है Tubular secretion किया जाता है। और ये कैसा होता है? active प्रोसेस। क्योंकि एक बार क्वेश्चन पूछ लिया था कि tubular secretion is an active process और पैसिव प्रोसेस, तो वहाँ सब सोच रहे थे कि सर ऑप्शन ही गलत है, उसने फैसिलिटेट तो दिया ही नहीं, फैसिलिटेट डिफ्यूजन तो दिया ही नहीं। तुम परेशान ना होना, बस दिमाग में क्या लगाना, ये एक active प्रोसेस है Tubular secretion. इसको दिमाग में रट लो कि जो Tubular secretion है वो active प्रोसेस है। क्यों active प्रोसेस है? देखो समझा समझने वाली भी चीज़ है, इसका डायग्राम तो डाल ही देंगे। वैसे एन सी ई आर टी के पास जाना, उससे बोलना कि मुझे वो काउंटर करंट मैकेनिज्म के ऊपर राइट साइड में एक डायग्राम दिया हुआ है जिसका बैकग्राउंड कैसा है, ग्रीन है, तो अरे खोल के भी देख लो, अभी दिख जाएगा। तो वहाँ पे आप लोग देखोगे कि जो अपना पी सी टी है, हाँ सर है पी सी टी, तो पी सी टी में हम लोग क्या कर रहे हैं, H plus है, अच्छा अमोनिया, इनका हम लोग क्या कर रहे हैं, Secretion कर रहे हैं, कहाँ पे, वापस फिल्ट्रेट क्यूब, फिल्ट्रेट में। अरे तुम लोग स्ट्रक्चर देखना जाके। अच्छा नहीं मैं तो वैसे वो स्लाइड चला ही दूंगा तो उससे परेशान रहो। एक और क्वेश्चन सुन लो, सुना दीजिए सर। तो भैया एक चीज़ आपको याद रखने वाली है, पहले पूछते थे इसको पी एम टी वगैरह में, लेकिन क्या पता पूछ ले क्योंकि पेपर को उसने देखा नहीं, एकदम लेवल नीचे ही कर दिया। तो सुनो, उसने बोला कि substance whose reabsorption does not takes place, मतलब ऐसा कौन सा सब्सटेंस है जिसका reabsorption कभी नहीं होगा, क्योंकि हमने अभी सर देखा था पी सी टी में, मतलब reabsorption में कि active और पैसिव reabsorption था, उसमें सोडियम प्लस और जितनी भी चीज़ें थी जरूरी जरूरी सबको रीअब्सॉर्ब कर लिया, लेकिन ऐसी कौन सी चीज़ है जिनका reabsorption नहीं होता। तो थोड़ा दिमाग लगाओ यार तुम लोग। अच्छा, जितने भी ड्रग्स होते हैं, ड्रग्स मतलब जो अपन लोग दवाई वगैरह खाते हैं वो भी एक तरीके की क्या है, ड्रग्स ही तो है, तो उनका reabsorption नहीं होता। जैसे एग्जांपल मैंने दे दिया पेनिसिलिन, ये जो है सर एंटीबायोटिक होती है, हाँ तुम लोग याद है, हाँ किसने डिस्कवर करी थी एंटीबायोटिक्स? अरे सर वो एक था यार, अच्छा ही नाम था उसका, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग वगैरह कोई था, नहीं है इसको याद रखना है ना, ठीक। तो कौन ऐसी कौन सी चीज़ है जिसका reabsorption नहीं होता? ड्रग्स, ठीक। बस ये अपना थोड़ा सा लंबा वीडियो हो गया, मैं मान रहा हूँ, मुझे क्षमा करो, तीस मिनट का क्योंकि वीडियो लंबा होता है। और इसमें अब अब तुम्हें क्या करना है, एक बार एन सी ई आर टी पढ़ो, अगर कुछ बाहर का मिल जाए, मैंने क्योंकि ये पूरा निचोड़ दिया एन सी ई आर टी का, अगर कुछ बाहर का मिल जाए तो उसको नोट कर लेना अपने नोट्स, ये जो छोटे छोटे नोट्स अगर बनाए हो तो, क्योंकि इतना लंबा हो गया ना वीडियो तो आधे तो देख के नहीं आएंगे, इसने साले तीस मिनट में इसने क्या करा दिया। अच्छा तो बस पढ़ाई करते रहो, मज़े से पढ़ो, और कोई दिक्कत हो तो बताना, तो बस पढ़ाई करते रहो, ऑल the very best.